Hello guys, welcome back. तो यार जैसा कि हम काफ़ी सारी न्यूज़ अभी सुन रहे हैं कि YouTube बहुत सारे channels को delete कर रहा है। इवन कि कई millions of subscribers वाले channels को भी YouTube सिर्फ एक कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक देके उनके चैनल को ही टर्मिनेट कर दे रहा है। एंड आपको तो पता ही है कि YouTube कभी भी क्लियर रीजन नहीं बताता है कि आपको अगर कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिली है तो कौन से गाइडलाइंस वॉयलेट करने की वजह से आपको वो स्ट्राइक मिली है। अब मुझे भी नहीं पता कि उनका चैनल टर्मिनेट हुआ तो क्यों हुआ, पर कुछ YouTubers ने बताया है कि अगर आप हैकिंग से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो, जैसे किसी का व्हाट्सएप अकाउंट कैसे हैक कर लें, या किसी के फोन नंबर से उसका लोकेशन कैसे ट्रेस करें, या फिर किसी ऐप का पेड वर्जन फ्री में कैसे डाउनलोड करें, तो इन सब टॉपिक्स पे जिस भी channels ने वीडियोस बनाए हुए थे YouTube उनके channels को बिना नोटिस टर्मिनेट कर दे रहा है, क्योंकि इससे किसी की प्राइवेसी हैम्पर होती है और इंटरनेट के जो लॉज हैं वो भी वायलेट हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों मेरा इस वीडियो को बनाने का कारण था कि YouTube की जो community guidelines है वो यहीं तक सीमित नहीं है। अगर आपने YouTube की community guidelines पढ़ी होंगी तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। वो बात अलग है कि YouTube अभी बिल्कुल उसको लुल तरीके से हैंडल कर रहा है, यानी बहुत ज़्यादा उसने अभी community guidelines में ढील दे रखी है। वरना ये जो वीडियोस सब और सबको प्रमोट करते हैं या फिर कुछ channels हैं जो इस तरह के वीडियोस बनाते हैं कि आप पैसे देके किसी ऐप या वेबसाइट से subscribers, वॉच टाइम, व्यूज़ इस ये कैसे खरीद सकते हैं। इसके अलावा कई सारे वीडियोस में काफ़ी ज़्यादा मिसलीडिंग टाइटल और थंबनेल होता है, और कई तो ऐसे भी channels हैं जो फेक अर्निंग ऐप्स को भी बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं। तो इस तरह के जितने भी वीडियोज़ हैं वो सारे ही community guidelines को वायलेट करते हैं, लेकिन अभी YouTube इन पे कोई एक्शंस नहीं लेता है। बट YouTube जिस तरह से धीरे धीरे अपने गाइडलाइंस को स्ट्रिक्टली फॉलो करने की कोशिश कर रहा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, अगेन मैं श्योर नहीं हूं, लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आगे चल के इस तरह के जितने भी वीडियोस या channels हैं उन सबको भी YouTube इसी तरह से टर्मिनेट करता जाएगा बिना किसी नोटिस के। वैसे मैं community guidelines के बारे में बहुत डिटेल में वीडियोस बनाऊंगा, पर अभी के लिए मैं बस आपको इतना कहना चाहता हूं कि अगर आप YouTube पे लॉन्ग टर्म तक सस्टेन करना चाहते हैं, YouTube को एज अ करियर ऑप्शन अगर आप लेना चाहते हैं, तो प्लीज़ इस तरह के वीडियोस मत बनाइएगा जिससे कि YouTube के रूल्स एंड रेगुलेशंस का वॉयलेशन होता हो, वरना कुछ टाइम बाद हो सकता है कि आपके चैनल को बिना नोटिस टर्मिनेट कर दिया जाए। तो यार मेरी अब आपसे गुजारिश है कि अगर आप सच में YouTube को सीरियसली ले रहे हैं तो शॉर्ट टर्म सक्सेस के चक्कर में अपने चैनल को आप खतरे में मत डालिएगा। बाकी अगर मुझे ही देखो तो मैं पिछले दो साल दो महीने से YouTube videos बना रहा हूं और मुझे अभी तक मेरा फर्स्ट पेमेंट भी नहीं मिला है। वो बात और है कि मैंने बहुत सारी गलतियां करी हैं, तो सीख सीख के मैं अभी आगे बढ़ रहा हूं और मैं जानता हूं कि मैंने थोड़ा टाइम और कंटिन्यू कर दिया तो मेरे चैनल पे बहुत अच्छे से बूस्ट भी आएगा और मैं बहुत ज़्यादा अर्निंग भी करूंगा, लेकिन उससे पहले मुझे बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा, तब जाके वो चीज़ें हो सकती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसको लाइक करिएगा। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।